सुनाओ Yes bank में आज बहुत अच्छी तेजी देखने को मिली है और अभी अभी ईटी नाउ से से एक खबर आती हुई दिखी है कि यहाँ पर शायद अभी जो है वो 8000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट जो है वो आने वाला है। 8000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट Yes bank के अंदर आने वाला है। इसके साथ साथ एक और खबर है जो कि आपको पता होनी चाहिए, हम अभी डिस्कस करेंगे, वो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है NPA को लेकर। और यहाँ पर कोशिश ये की जा रही है कि Yes bank को फुल्ली तरीके से रिवाइवल करा जाए। और यहाँ पर एक खबर और है, क्या यहाँ पर Yes bank के एसबीआई में मर्ज होने वाली है, इसके ऊपर हम कल बात करेंगे। लेकिन आज जो है, आज बहुत पॉजिटिव है, आज मीटिंग है और आज यहाँ पर जो न्यूज़ आई है ईटी टाइम से, तो यहाँ पर एडवेंट और कार्लाइल का जो बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट है, यानी वन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है। अब वन बिलियन डॉलर है यानी कि आपका अस्सी रुपये के आसपास चल रहा है डॉलर का प्राइस, तो आपका समथिंग एट थाउजेंड करोड़ के आसपास का निवेश Yes bank के अंदर आना है और आज बोर्ड मीटिंग में ये तय हो जाएगा। तो ये एक बहुत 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 एक पॉजिटिव न्यूज़ है और अगर एक्सेप्ट हो जाता है तो भैया कामकाज जो है वो बहुत तेज़ी से, उम्मीद तो ये है कि आपके शेयर प्राइस पर वो बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालेगा। और ये तब हो रहा है जब आपका लॉक इन पीरियड भी ख़त्म होने वाला है, यानी मार्च 2023 में आपका लॉक इन पीरियड जो है वो ओवर होने वाला है और उससे पहले ये सब किया जा रहा है, तो ये बहुत ही पॉजिटिव है। और यहाँ पर देखते हैं कि फंड रेज किस तरीके से और यहाँ पर शेयर को सेल करके किया जाता है या किस तरीके से, वो आज बोर्ड बैठक में सामने निकल कर आएगा। 24 करोड़ शेयर्स में काम हो चुका है और एक धमाकेदार तेजी है। 24 करोड़ का मतलब आप समझ रहे हैं, यानी कि जो टोटल इक्विटी है 2500 करोड़, उसका समथिंग वन परसेंट, थोड़ा ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी परसेंट के आसपास की यहाँ पर जो है इतने शेयर्स में काम हो चुका है, 0.90% शेयर्स में। अब यहाँ पर एक ही सवाल है जो कि बना हुआ है कि क्या ये रिवाइवल जो है वो पॉसिबल हो पाएगा। जिस तरीके से नेट NPA घट रहे हैं इस वक्त, बैंक के ऊपर कामकाज किया जा रहा है, बैंक वाकई में कुछ अच्छा करके दिखा रही है इस वक्त और उसका रिएक्शन जो है वो शेयर प्राइस पर भी सोलह रुपये पार निकलेगा तो यहाँ पर जो है एक नई तेजी की शुरुआत होगी इस स्टॉक में और देखते हैं फिर उसके बाद कहाँ आता है। लेकिन अभी एक और जो न्यूज़ है वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है आपका नेट NPA को लेकर। अब देखिए यहाँ पर आपका क्वार्टरली है और क्वार्टरली नेट NPA आपके सामने है और यहाँ पर NPA जो है, जिस बैंक में NPA है, ज़्यादा NPA है, वो बैंक चल ही नहीं पाती, वो उभर नहीं पाती है। तो अभी जो है एक सबसे बढ़िया बात यह कि लगातार आप देखिए, लगातार NPA की स्थिति जो है वो कम होती जा रही है। 2021 से जून में नौ हज़ार चार सौ चौवन चौरानवे करोड़ के नेट NPA थे, जो कि घटकर 2022 से जून में अगर हम बात करें तो सात हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ के ही नेट NPA रह गए। तो क्वार्टरली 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 ये कम हो रहे हैं और ये एक अच्छी बात है। 5.78 से घटकर 4 पॉइंट समथिंग परसेंट का ही नेट NPA रह गया है। ग्रॉस NPA में भी यहाँ पर जो है एक गिरावट देखने को मिली है। और खबर ये है कि यहाँ पर सेवरस और एक और कोई एक एक बैंक है या जो भी है एक company, वो दोनों मिलकर, सेवरस ही नाम है, ये ये मुझे ध्यान नहीं है, मतलब दो कंपनियाँ मिलकर अभी अभी ये खबर है, वो स्लाइड मिस हो गया है, लेकिन चलिए ठीक है, दो कंपनियाँ मिलकर यहाँ पर जो है इनके Yes Bank की जो NPA है उसको खरीदने की तैयारी में। ये वाकई में पॉजिटिव बात है कि यहाँ पर नेट NPA की जो एनपीएज हैं बैंक के, उनकी बिक्री हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, उससे जो पैसा मिलेगा उसे रिवाइवल कर लेंगे फिर बाद में। लेकिन NPA की बिक्री होना ये वाकई में एक पॉजिटिव है। और लेकिन हाँ, यहाँ पर जो है आपको लॉस भी झेलना पड़ेगा। नेट NPA ऐसा नहीं है कि पूरा आपका जो है उसी रेट में चला जाए, उसके कम वैल्यू पर ही जाए, नहीं तो जो खरीद रहा है उससे क्या फ़ायदा। तो वही चीज़ है कि यहाँ पर जो है पैसा तो आएगा, लेकिन कुछ पैसा आएगा, लेकिन ये है कि NPA से जो छुटकारा है वो मिलता हुआ नजर आएगा, अदरवाइज NPA रख के करना ही क्या था। वाकई में पॉजिटिव न्यूज़ है दोनों ही, एक इन्वेस्टमेंट की एक NPA की, और ये दोनों अगर हो जाती हैं तो यहाँ पर जो लॉक इन पीरियड इन्वेस्टर्स हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि वही है तीन साल से कोई रिटर्न हमको देखने को नहीं मिला है। इवन यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग Yes Bank को भूल भी चुके हैं, उनके पोर्टफोलियो में, लेकिन शो नहीं करते हैं और यहाँ पर भूल चुके हैं। इवन मेरे भी शेयर डले हुए हैं, लेकिन मैं भूल चुका हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर जब हम लॉक इन पीरियड से बाहर निकलें तो उम्मीद है कि शेयर प्राइस थोड़ा सा रॉकेट हो जाए भाई, तो थोड़ा सा बेनिफिट हमें मिल जाए। तीन साल का लॉक इन पीरियड जिस, जिस तरीके से रहा है, कोई इन्वेस्टमेंट का कोई रिटर्न तो मिला नहीं है, तो थोड़ा सा रिटर्न ही सही मिल जाए। बाकी सुनना क्या चाहते हैं, क्या एसबीआई से मर्ज होने वाली है, ये भी हम कल बात करें, कल बहुत इंपॉर्टेंट बात है, डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। और यहाँ पर फोकस ये रहेगा कि अब चलिए ठीक है, बैंक रिवाइवल के लिए आप तैयार हैं पूरी तरीके से, यहाँ पर जो है अच्छी तरीके से कर रहे हैं काम, नेट NPA ख़त्म करने की तैयारी में हैं आप, लेकिन आपने स्टॉक के लिए क्या किया? आपका जो इतना नंबर ऑफ शेयर्स जो आपने बढ़ाकर बैठ गए हैं, जो कि नहीं बढ़ने चाहिए थे, अगर साठ रुपये पर डील हो जाती, या निर्मला सीतारमन जी जो है वो साठ रुपये पर कह देती कि एसबीआई साठ रुपये के रेट पर Yes Bank को इतने इतने शेयर्स जो है वो एक्वायर करेगा, ठीक है, तो और इतना पैसा इन्फ्यूज़ होगा। तो लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हुआ, दस रुपये पर रेट कर दिए, उसकी वजह से इक्विटी इतनी ज़्यादा हो गई कि यहाँ पर Yes Bank की जो वैल्यू है वो ही ख़त्म हो गई। मतलब Yes Bank की अगर जो चलने की रफ्तार देखी जाए किसी भी शेयर प्राइस की, तो वही ख़त्म कर दी गई है। तो क्या इसका भी रिवाइवल होगा या नहीं, क्या ये चीज़ एसबीआई मर्ज होगा या नहीं, ये सब एक क्वेश्चन है, तो ये देखना बाकी है। अब अगस्त आ चुकी है, बहुत ज़्यादा टाइम भी बाकी नहीं है, लेट्स सी क्या होता है। एंड लास्टली यहाँ पर देखिए चार्ट, देखिए चार्ट को समझिए, और ये चार्ट Yes Bank का ही है। जी हाँ, हम सभी इन्वेस्टर तीन साल से इस पाइप के अंदर फंसे हुए हैं, और ये कैंडल आप देख रहे हैं, ये वही कैंडल है जो Yes bank टूटा था और पाँच रुपए के आसपास आ गया था, उसके बाद अनाउंसमेंट आना स्टार्ट हुई थी, उसके बाद एक रिकवरी और उसके बाद ये रहा था शेयर प्राइस का हाल लगातार। और उसके बाद एट्टी नाइन रुपये हम गए थे, ध्यान होगा आपको बीस रुपए से एट्टी नाइन रुपये का सफ़र तय किया था, एट्टी नाइन रुपये। उसके बाद डाउन टर्न, उसके बाद सीधे बारह रुपये, बारह रुपये दस रुपये के आसपास एक बार फिर हमने आते हुए देखा था ये शेयर प्राइस। और उसके बाद हम इस पाइप के अंदर आ चुके हैं, लगातार ये पाइप चल रहा है। अब इस पाइप से निकलने का एक ही तरीका है, एक ही तरीका है, वो है ये लाइन को क्रॉस कर जाना। ये लाइन है, ये लेवल है सोलह रुपये पच्चीस पैसे का। जी हाँ, ये सोलह रुपये पच्चीस पैसे का लेवल है। हो सकता है मे बी बस एक रुपये पच्चीस पैसे हमें और चाहिए यहाँ से Yes bank में। आज अगर ये हो जाता है, अगर ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहती है तो हम हो सकता है सोलह रुपये पच्चीस पैसे का लेवल पार करते हुए नजर आए। और सोलह रुपये पच्चीस पैसे का लेवल अगर पार हो जाता है तो ये दो ढाई साल का जो पीरियड हमने जो सोलह रुपये पच्चीस पैसे, बारह रुपये, ग्यारह रुपये, दस रुपये के अंदर में गुजार दिया है, ये इससे निकलते हुए निकल नजर आएगा। और ये ढाई साल के बाद अगर ब्रेकआउट अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है। मतलब अगर सोलह रुपये पच्चीस पैसे पार कर जाए तो फिर क्या कहने, एक, एक हमें एक सिग्नल मिल जाए कि अब Yes bank में कहीं ना कहीं अब तेजी के संकेत अब आ चुके हैं। तो सोलह रुपये पच्चीस पैसे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसके ऊपर निकलते हैं तो यहाँ पर जो है एक फ्रेश ब्रेकआउट होने की तैयारी में स्टॉक लगा रहेगा और देखते हैं कि क्या होता है। सोलह रुपये पच्चीस पैसे पार होने दीजिए, बस सोलह रुपये पच्चीस पैसे यहाँ पर जो है एक लेवल है, बस उसे पार करना है। तो उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है इस वीडियो में, कुछ पूछना है, कुछ बताना, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और आप दीजिए मुझे इजाजत। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।